नमस्कार, आप सभी का स्वागत है pmc Hindi चैनल के शो डॉक्टर से पूछो में और मैं हूं आपके साथ अंशिका। दर्शकों, आज के कार्यक्रम में हम बात करने जा रहे हैं सर्दियों में होने वाली समस्याओं के बारे में। जैसे जैसे सर्दियां आने लगती हैं, सर्दियां बढ़ने लगती हैं, हमको कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, चाहे वो खांसी हो, जुकाम हो, बुखार हो या फिर अस्थमा के रोगियों में अस्थमा की समस्या ज्यादा हो जाना। तो इन सभी बिंदुओं पर चर्चा करेंगे, जानेंगे कि आखिर ये ट्रिगर कैसे होते हैं, सर्दियों में ही क्यों ट्रिगर होते हैं और इनका इलाज क्या है, कब तक रहते हैं, कब तक हम इनको थोड़ा सा समझ के और इन पर ध्यान देकर के इसको और जल्दी ठीक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस चर्चा को। उसके लिए स्वागत करेंगे DrSRanjan का। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है pmc Hindi चैनल पर।
नमस्कार।
सर, आप सर्दियों के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, सर्दियों में होने वाली समस्याओं के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो सबसे कॉमन जो समस्याएं होने लगती हैं, सर्दी खांसी की समस्या होने लगती है।
जी।
हालांकि आपसे मैं काफी सारे बातों पर चर्चा करना चाहूंगी, जैसे कि जो भी समस्याएं हैं, खांसी है, जुकाम है, फीवर है, अस्थमा है, निमोनिया है और जॉइंट का पेन है, तो इन सभी बातों पर चर्चा करूंगी।
जी।
लेकिन सबसे पहले समझूंगी कि सर्दी खांसी सर्दी के मौसम में ही क्यों ट्रिगर होती है?
ऐसा नहीं है, सर्दी खांसी तो खैर किसी व्यक्ति को कभी भी हो सकती है, ठंड के मौसम में अधिक होती है।
जी।
और कुछ लोग आ, को ठंड में वो ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, और जिसका एग्जाम्पल मैं भी हूँ। मुझे भी ठंड में रिलेटिवली सर्दी खांसी अधिक, मतलब खासकर सर्दी खांसी थोड़ी कम। तो यहाँ पे ऐसा है कि जब वातावरण जब ठंडा हो रहा है, टेम्परेचर गिर रहा है, दिल्ली में तो रात में टेम्परेचर थर्टीन ट्वेल्व तक हो जा रहा है अभी, तो जब बाहर का मौसम ठंडा है और हम हमारा जो इंटरनल बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म है वो नॉर्मल टेम्परेचर पे ही मेंटेन होगा ना। तो अब वातावरण का प्रभाव तो पड़ रहा है, लेकिन स्किन पर ठंड लग रही है, लेकिन हमें अपने भीतर से तो टेम्परेचर को मेंटेन करना है। तो बॉडी कोशिश करता है कि वो ज़्यादा एनर्जी जनरेट करे, ज़्यादा हीट जनरेट करे, लेकिन अगर पहले से अगर हमारी वो प्रकृति नहीं है कि जहाँ पे हम अच्छी एनर्जी, इंटरनल एनर्जी जनरेट कर रहे हैं, इंटरनल हीट जनरेट कर रहे हैं, तो फिर दिक्कत कभी-कभी आती है। लेकिन अगर हमारे पास जानकारी हो, अगर नॉलेज हो, तो हम उसका एक अच्छा समाधान कर सकते हैं, इसको हैंडल और मैनेज कर सकते हैं। उन्हीं सब के बारे में आज हम बात करेंगे कि किस प्रकार हम बाहर बहते ठंड के मुकाबला करने के लिए अपनी हीट को, अपनी इंटरनल हीट को हम कैसे बढ़ाएं।
तो सर्दी खांसी, तो हम बॉडी की एनर्जी को तीन लेवल पर डिवाइड किया जाता है, अपर, मिडिल, लोअर। तो जो सर्दी खांसी है ये अपर बॉडी पार्ट में इन्फ्लुएंस हो रहा है। तो एक तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब ठंड बढ़ती है तो हम अपनी बॉडी को प्रॉपर कवर करके रखें। अब जैसे खांसी का मामला है तो ये लंग, हमारा चेस्ट, अपर चेस्ट और नेक रीजन है, तो इसको मफलर से या कोई भी सूटेबल कपड़े से आप इसको कवर करके रखें, खासकर जब घर से बाहर निकल रहे हो तो। जिन लोगों को सर्दी खांसी अधिक होती है उनको तो अपना ध्यान रखना चाहिए। अब बहुत लोग दूसरों को देखा देखी में आप ना जाया करें, हमेशा अपनी बॉडी को समझना चाहिए कि आपकी बॉडी की हेल्थ कंडीशन कैसी है, आपकी एनर्जी कैसी है, और अपना ध्यान रखना चाहिए। अगर आपको ठंड अधिक लगती है, सर्दी अगर आपको फ्रिक्वेंटली हो जाती है, तो अपने आप को प्रॉपरली कवर करके रखें। ये कपड़ों के लेवल पे एक बात हुई। फिर उसके अलावा खाने पीने की बात है तो हम गर्म चीज़ों का सेवन करें। गर्म चीज़ें में यहाँ पर हम शाकाहार का महत्व दे देते हैं। हमें शाकाहारी चीज़ों में ही गर्म चीज़ों में जाना है, खासकर अदरक हो सकता है, जिंजर, बहुत सारी चीज़ें हैं। WINTER में तिल के लड्डू खाए जाते हैं और तिल WINTER में ही होता है क्योंकि ये गर्म होता है। अलसी, इसको तीसी भी बोलते हैं, अलसी का सेवन किया जाता है। तो जो भी ऐसे सभी ज़्यादातर घरों में ये जानकारी होती है कि WINTER में कौन-कौन से खाने पीने की चीज़ों का प्रयोग किया जाना चाहिए, तो उसको हमें एक्टिवली कॉन्शियसली हमें हम करें और प्रेफरेबली घर के बनी हुई चीज़ों का, क्योंकि घर का बनी चीज़ें हैं तो उसमें हाइजीन बेहतर होगा, उसमें वाइब्रेशन बेहतर होगा, तो हम घर की बनी गर्म चीज़ों का प्रयोग करें। और यहाँ पर एक बहुत आसान लेकिन बहुत इफेक्टिव मेथड एक है, हल्दी पानी का प्रयोग। अगर गुनगुने पानी में अगर हम थोड़ी सी हल्दी डालकर, कितनी, ये वैसे टेस्ट पे भी थोड़ा निर्भर करता है, अलग-अलग लोग अलग-अलग क्वांटिटी को ले सकते हैं, लेकिन जनरल एक कप वाटर में, एक बड़ा कप वाटर, एक तिहाई चम्मच या एक चौथाई चम्मच जनरली आप आराम से ले सकते हैं। तो हल्दी पानी सिर्फ पिया जा सकता है। अगर आपको टेस्ट चाहिए, बहुत लोग टेस्ट के लिए, क्योंकि वैसे हल्दी तो कोई कड़वा नहीं होता, नीम कड़वा होता है, हल्दी कोई कड़वी नहीं होती, लेकिन ये ब्लाइंड टेस्ट है, कोई टेस्ट है नहीं उसमें। अगर टेस्ट अगर आपको चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा रॉ हनी डाल सकते हैं। हनी की कई कैटेगरी होती है, रॉ हनी इज़ बेटर, तो थोड़ा सा हनी डाल के आप टेस्ट कर सकते हैं। और टेस्ट चाहिए तो आप इसमें नींबू भी डाल सकते हैं। हनी या नींबू ये टेस्ट के लिए पर्पस से है, जहाँ पे मेन काम WINTER के पॉइंट ऑफ व्यू से तो मेन काम हमारे हल्दी का है। अगर आप ले सकते हैं, कुछ लोग ले पाएंगे तो डायरेक्ट हल्दी पानी भी ले सकते हैं। यहाँ पर एक बात मैं थोड़ा सा जो वेगान वेजिटेरियन से आगे वेगान का कंसेप्ट आता है तो बहुत लोग दूध में हल्दी डाल के लेते हैं। बहुत सारे लोग खासकर जिनकी कफ प्रकृति है, जो बलगम बनता है और नजला में भी बलगम आ रहा है, बन रहा है, तो दूध जो है वो कफ को बढ़ाता है। तो दूध को तो ऐसे भी हमें बचना चाहिए तो हमारी बॉडी के लिए, क्योंकि अभी जो दूध प्रोड्यूस हो रहा है उसमें बहुत केमिकल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, क्योंकि डिमांड बहुत है और जितनी डिमांड है उतना दूध प्रोड्यूस करना है, तो आर्टिफिशियल हार्मोन्स और केमिकल्स काफ़ी यूज होते हैं, तो क्वालिटी तो बहुत अच्छी है नहीं। और हम इस पर्सपेक्टिव से भी देखें कि जो आ, किसी गाय का या भैंस का दूध होता है तो वो गाय का बच्चे या भैंस के बच्चे के लिए होता है। प्रकृति में कोई जानवर अपने बच्चे के लिए दूध को उत्पन्न करती है। हम जब छोटे बच्चे के रूप में छः महीने की उम्र तक के थे तो हमने अपनी माँ का दूध लिया। एनिमल का दूध हम अवॉइड करें, और बहुत सारी रिसर्च में भी यह बात आई है। तो पानी के साथ हल्दी आराम से ली जा सकती है, तो हल्दी पानी का सेवन करके आप बच सकते हैं। बहुत सारे उपाय हैं जिनके जिनके माध्यम से आप आराम से अपना अपने आप को बचा सकते हैं।
बिल्कुल सर, सर इसके साथ ही मैं आपसे समझना चाहूँगी एक्यूप्रेशर पॉइंट्स के बारे में और कलर थेरेपी के बारे में भी जानना चाहूँगी। लेकिन उससे पहले समझना चाहूँगी कि ये जो कॉमन सर्दी खांसी है ये कब तक रहता है, कि आइडियली दो दिन तीन दिन तब तक हम समझे कि हाँ इतना दिन ये रहता ही रहता है, उसके बाद ही जाता है।
और तीन से पाँच दिन जनरली रहता है और ये मेन बात कर निर्भर करता है कि आपकी इंटरनल एनर्जी या इम्यूनिटी कितनी अच्छी हो जाती है। अगर आप अगर बहुत बार ऐसे भी होते हैं कि दो दिन में भी ठीक हो जाता है, एक दिन में भी ठीक हो जाता है। अगर किसी ने हल्दी पानी पिया, एक्यूप्रेशर पॉइंट पे काम किया, गुनगुना पानी पीना, जिंजर टी लेना, जो भी ऐसे गर्मी बढ़ाने वाली चीज़ें हैं उनका जब सेवन किया तो एक दिन में दो दिन में भी कितनी बार कंट्रोल हो जाता है। लेकिन हाँ, कोल्ड के मामले में कहा जाता है कि पाँच दिन तो लगते हैं। अब यहाँ पर जो लोग जल्दबाजी के चक्कर में कि मुझे इतना दिन सफ़र नहीं होना, मैं सिट्रीजिन ले लूँ, लिवोसिट्रीजिन या ऐसे कोई एन लेते हैं, तो ये एक मुहावरा भी है कि अगर दवा लो तो पाँच दिन में ठीक होता है, अगर दवा लो तो फाइव डेज में ठीक होता है, और दवा नहीं लो तो पाँच दिन में ठीक होता है। <laughs> कहने का मतलब कि दवा ले या ना ले, दोनों ही केस में पाँच दिन फाइव डेज लगते हैं। थोड़ा सा धैर्य रखने की ज़रूरत है और थोड़ा अपना ध्यान हम प्राकृतिक रूप से कैसे रख सकें वो समझने की ज़रूरत है, और उसी वही हम यहाँ पर बात कर रहे हैं।
जी सर, तो आप समझना चाहूँगी आपसे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स के थ्रू कैसे इस पर काम करें।
जी, एक्यूप्रेशर भी हम कर सकते हैं और यहाँ पर मुद्रा और प्राणायाम का भी काफ़ी उपयोग है। जैसे एक होता है सूर्यभेदी प्राणायाम, सूर्यभेदी प्राणायाम में आ, हम स्वर योग के अंदर ये बात आ जाती है। हमारी नासिका के दो नासापुट हैं, दो छिद्र हैं, लेफ्ट और राइट। जब हमारे भीतर लेफ्ट नॉस्ट्रिल चलती है तो हमारी बॉडी में कूलनेस आता है, और जब राइट नॉस्ट्रिल चलती है तो वार्म वार्मथ बढ़ता है। तो दाहिनी नाक से श्वास लेने की आदत अगर हम एक डालते हैं तो यह भी आपके भीतर गर्मी को बढ़ा सकता है। क्या करना है दाहिनी नाक से श्वास लेने के लिए? जब भी मौका मिले आप बाएं करवट लेट जाएं। बाएं करवट लेटेंगे तो दाहिनी श्वास चल पड़ेगी। तो ये एक आसान तरीका है, और भी कई सारे तरीके योग के अंदर आते हैं। आसान तरीकों की यहाँ पे बात मैं कर रहा हूँ। और जो सूर्यभेदी प्राणायाम है उसमें हम दाहिनी तरफ से श्वास लेते हैं। जैसे हमने बाएं नासिका क्षेत्र को बंद किया और दाहिनी श्वास नासिका क्षेत्र से श्वास लिया, और श्वास लेने के बाद हमें सांसों को होल्ड करना है। इनहेल, होल्ड। ये होल्ड जब करना है तो उस समय आप अपनी कैपेसिटी, अलग-अलग पर्सन की कैपेसिटी अलग-अलग हो सकती है। आपकी जो कैपेसिटी है उसमें आप अपने अपर लेवल पे रहें। जब तक आप रोक सकते हैं तब तक रोकें, और जब आप रोकना मुश्किल हो जाए तो आप बस नॉर्मल सांस छोड़ दें। तो ये जो यहाँ पर जब प्राणायाम के फिजियोलॉजी को, साइंस को समझा गया है, तो ये जो जब हम ब्रेथ को जब हम होल्ड करते हैं तो इससे हमारी बॉडी में भीतर इंटरनली हीट जनरेट होती है। ये इंटरेस्टिंग बात है। हम सांसों को रोक कर भी अपनी बॉडी में हीट जनरेट कर सकते हैं। तो सूर्यभेदी प्राणायाम कीजिए सुबह शाम और देखिए कितना कितना अच्छा आपके अपने भीतर गर्मी रहेगी, आप ठंड से बहुत आसानी से बचे रहेंगे। ऐसा कहा जाता है कि जब साधु, बहुत सारे साधु संत हिमालय में तपस्या करते हैं तो हिमालय में ठंड तो काफ़ी है और उनके पास तो कोई ऐसे कोई बहुत जैकेट और बहुत कपड़े और व्यवस्था तो नहीं है, तो कैसे वो अपने आप को बचा के रखते हैं? तो सूर्यभेदी प्राणायाम की व्याख्या में आता है कि वो सूर्यभेदी प्राणायाम करते हैं और अपने आप को हिमालय की ठंड में भी अच्छे से प्रोटेक्ट रखते हैं। तो सूर्यभेदी प्राणायाम का उपयोग करके हम अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं।
सर, इतनी अच्छी टेक्निक आपने बता दी सूर्यभेदी प्राणायाम, जिससे कि हम अपने शरीर की जो गर्मी है उसको बढ़ा सकते हैं। सर्दियों में हमें उसी की सबसे ज्यादा जरूरत रहती है।
जी।
और इसके साथ ही आपने जिक्र किया था एक मुद्रा का और जिक्र किया था, तो ये मुद्रा क्या है?
हाँ, देखिए क्या होता है ना, हमारा जो भौतिक शरीर है वो पांच तत्वों को बना है। क्षिति जल पावक गगन समीरा, मिट्टी पानी आग हवा और आकाश। ये जो पांचों तत्व हैं ये हमारे पांचों फिंगर से जुड़े हुए हैं। मिट्टी रिंग फिंगर, पानी लिटिल फिंगर, मिट्टी पानी आग अग्नि थंब, वायु इंडेक्स फिंगर और आकाश मिडिल फिंगर। तो हम इन पांचों फिंगर के स्पेसिफिक पोजीशंस से हम तत्वों को कम और ज्यादा कर सकते हैं।
अग्नि तत्व को बढ़ाना हो तो हम सूर्य मुद्रा का प्रयोग करते हैं, जल तत्व को बढ़ाना हो तो हम टच करके रखते हैं। तो अभी हमें सूर्य मुद्रा हमें समझनी है WINTER के टाइम में, तो रिंग फिंगर को फोल्ड करके, रिंग फिंगर छोटी उंगली के बगल वाली उंगली को हम फोल्ड करके उसको थंब से प्रेस कर लेंगे आराम से, कंफर्टेबली। और ये प्रेस किए हुए हमें पांच मिनट से पंद्रह मिनट तक रखना है। दोनों हाथ में भी कर सकते हैं और एक हाथ से भी कर सकते हैं। मान लीजिए किसी का लिखने पढ़ने का काम है, दाहिने हाथ से लिख रहे हैं, बाएं हाथ फ्री है, तो बाएं हाथ से आप सूर्य मुद्रा बना लें। तो सूर्य मुद्रा बना लेने से हमारे भीतर सूर्य तत्व, अग्नि तत्व बढ़ने लगता है। तो बस आप मुद्रा बना के रखिए और अपने भीतर गर्माहट को, गर्मी को पैदा करते जाइए। कितना आसान तरीका है। बस आपको यह ध्यान रखना है कि इसका जो ड्यूरेशन है एक बार में पांच मिनट से पंद्रह मिनट है, और चौबीस घंटे में आप दो बार तीन बार आराम से इसे कर सकते हो।
तो हमें सूर्य मुद्रा का भी ध्यान रखना है और सूर्य भेदी प्राणायाम को करना है, जिससे कि शरीर में जो ऊर्जा है, सूर्य ऊर्जा, वो बढ़े, गर्मी पैदा हो और सर्दी से हम बच सके।
जी।
तो सर इसके साथ ही अब मैं बढ़ना चाहूंगी आगे, लेकिन आपसे एक्यूप्रेशर पॉइंट पर भी जानना चाहूंगी कि क्या कोई एक्यूप्रेशर पॉइंट है जो जो शरीर में गर्मी को बढ़ाते हैं?
यस, बिल्कुल है। देखिए, हमारे भीतर सूर्य प्राण और पृथ्वी प्राण की नाड़ियां हैं। तो सूर्य प्राण की नाड़ियों को अगर हम चार्ज कर दें, एक्टिव कर दें, तो हमारे घर शरीर में गर्मी बढ़ जाएगी। तो सूर्य प्राण जो है वो हमारे हाथों के पीछे और पैरों में साइड में और पीछे की तरफ आता है और पीठ पे आता है। तो अगर जो लोग मसाज करवा सकते हैं, आप अपने हाथ के बाहर के पोर्शन को, अपने पैर के साइड के और पीछे के पोर्शन को मसाज करवाइए। तो इससे आपके भीतर में जो सूर्य प्राण की नाड़ियां हैं, जिसको हम यांग बोलते हैं, वाई ए एन जी, वो यांग मेरिडियन, यांग नाड़ी एक्टिव होने लगेगी। अगर और बैक का मसाज, पीठ का मसाज, पीठ का मसाज करने से यांग मेरिडियन एक्टिव हो जाएगी। अगर कोई मसाज करने वाला नहीं है तो हम खुद से अपने हथेली के पीछे के पोर्शन को टैप कर सकते हैं। अपने पीछे के पोर्शन को टैप करने की आप आदत डाल लें। आप ये टैपिंग करेंगे दोनों हाथों में, आप पांच पांच मिनट सुबह शाम कर लीजिए, तो आप पाएंगे कि आपके शरीर में गर्माहट बढ़ने लगती है। देखिए, अंदर पृथ्वी प्राण है, हमें पृथ्वी प्राण को अभी नहीं छेड़ना है, अभी हमें सूर्य प्राण यांग ची को, को बढ़ाना है। तो हमें टैपिंग सिर्फ बाहर की तरफ ही करनी है।
वैसे ही हम पैर में साइड में कर सकते हैं, साइड के पोर्शन में, और खासकर S T thirty six acupressure point पे। हमारे पैर में घुटने के पास बाहर की तरफ एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है S T thirty six acupressure point. S T thirty six को मसाज करने से हमारा डाइजेशन अच्छा रहता है, हमारी इम्यूनिटी अच्छी रहती है और ये एंटी एजिंग भी है। बहुत सारे लोग कंसर्न होते हैं एंटी एजिंग के क्रीम्स कितने महंगे महंगे आते हैं, लोग लगाते हैं। तो S T thirty six acupressure point करते रहेंगे तो ये आपको एक्यूप्रेशर के पॉइंट ऑफ व्यू से एंटी एजिंग का, का लाभ देगा। तो S T thirty six acupressure point जो घुटने के पास बाहर की तरफ है एंटीरोलैटरल सरफेस पर, वहां पर हम उसे मसाज करके उसे एक्टिव कर सकते हैं। और तो और आप अगर कभी इस तरह से बैठे हैं कि आपके हाथ फ्री हैं तो आप सिंपल अपने हाथों को अपने थाइस के नीचे दबा लें और ऐसे बैठ जाएं। अपने हाथों को आप कैसे भी रख सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं और ऐसे भी रख सकते हैं। अगर आप थाइस के नीचे दबा कर आप पांच से दस मिनट बैठ जाएं तो आप पाएंगे कि आपके भीतर गर्मी बढ़ने लगती है। ऐसा क्यों होता है? थाई के पास पीछे की तरफ यांग नाड़ी जा रही है, तो अगर हाथ का टच वहां पर होता है तो वो थोड़ी एक्टिव होने लग जाती है। तो सिंपल बैठने के तरीके मात्र से आप अपने भीतर गर्मी का संचार बढ़ा सकते हैं। अगर आपके हाथ फ्री हैं, अगर एक हाथ फ्री है तो आप थाई के नीचे दबा लें। आलती पालथी बैठते हो या सोफे पे बैठते हो, दोनों ही कंडीशन में आप कर सकते हैं। अपने बेड पे बैठते हैं तब भी आप कर सकते हैं। तो बैठने के ढंग से भी हम अपने बैठने के ढंग से भी हम अपने भीतर सूर्य प्राण को एक्टिव कर सकते हैं और अपने आप को फायदा पहुंचा सकते हैं।
सर, इसके साथ ही ना आप सर्दियों में एक समस्या और कॉमन है, कोल्ड फीट, और इसके साथ ही हाथ पैर ठंडे पड़ने लगते हैं। कोल्ड फीट से समझ में आ रहा है पैर ठंडे होना, इसके साथ ही हाथ भी बहुत से लोगों के ठंडे होने लगते हैं।
जी बिल्कुल।
तो इसके बारे में समझना चाहूंगी कि ये क्यों होता है, सर्दियों में ही क्यों होता है?
ये सर्दियों में पता चल जाता है। वास्तव में जिस व्यक्ति के ब्लड सर्कुलेशन पुअर हो, पुअर का मतलब है कि जितना एक्टिवली अच्छे से फ्लो होना चाहिए उतना फ्लो नहीं हो रहा, तो गर्मियों में काम चल जाता है, लेकिन सर्दियों में वो लक्षण जो है वो प्रकट हो जाते हैं। गड़बड़ तो गर्मियों में भी है। उस व्यक्ति का ब्लड फ्लो अगर पुअर है तो वो किसी दूसरे हेल्थ कंडीशन के रूप में वो जल्दी प्रकट हो सकता है, या वैसा व्यक्ति बीमार जल्दी पड़ेगा, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन पुअर है तो फिर उसको तो ब्लड तो हर जगह चाहिए। तो अब अगर ब्लड सर्कुलेशन पुअर है, खून जो है वो धीरे धीरे बह रहा है, हाथ पैर जो जो पेरिफेरल पार्ट्स ऑफ लिम्स हैं, हमारे हथेलियां और पैर की उंगलियां, उनमें खून कब बहता है तो हाथ पैर थोड़े ठंडे हो जाते हैं। मुझे भी यह समस्या कुछ साल पहले थी।
धीरे धीरे जब मैंने एक्यूप्रेशर समझा, उसका उपयोग किया, तो ये धीरे धीरे कम हो गई। तो यहाँ पे जो जो रिस्पॉन्सिबल ऑर्गन है वो हमें समझना है, वो हार्ट है और हार्ट के बाद हमारा स्प्लीन है। अगर हम हार्ट को और स्प्लीन को, इन दोनों को अगर एक्टिव रखें, बिल्कुल फिट रखें, तो ये समस्या नहीं होगी। तो पहले मैं हार्ट की आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट बताता हूँ। हमारे हाथ में कलाई में है एस टी सेवन और एस टी एट। अगर एस टी सेवन और S T eight acupressure point को हम टोन करते हैं, टोन मतलब मसाज करना, एक्टिवेट करना, उस तो दबाना है, छोड़ना है, दबाना है, छोड़ना है। ये जो हमारी जो हार्ट लाइन है पामिस्ट्री के अंदर, यहाँ पर ये दो फिंगर का जो बोन है उसके बीच में है यहाँ पर। तो S T eight acupressure point को हमें दोनों हाथों में बारी बारी से दो दो मिनट के लिए दिन में पांच बार, क्योंकि जिनके हाथ पैर ठंडे होते हैं उनको बहुत प्रॉब्लम होती है और ये ठीक होने में थोड़ा समय लेता है। तो अपने S T eight acupressure point का दोनों हाथ में आप मसाज करें, टोन करें। हाथ से मसाज करने के अलावा मैं मैग्नेट थेरेपी भी रिकमेंड करता हूं। अगर आपको मैग्नेट्स का एक्सेस हो पाए तो मैग्नेट में दो कलर होते हैं, सफ़ेद कलर और पीला रंग। यहाँ पे हम सफ़ेद रंग ऊपर रखते हुए मैग्नेट्स को भी हम लगा सकते हैं, लेकिन हाँ, मैग्नेट्स के लिए खरीदना पड़ेगा आपको। हाथ से दबा के तो हम बहुत आसानी से कर ही सकते हैं, है ना। और परिवार में अगर आपके कोई दूसरे फैमिली मेंबर कोऑपरेटिव हो तो आप उनसे भी थोड़ा दबा लिया करें, है ना, क्योंकि हम खुद दबाते दबाते थोड़े थक जाते हैं, बोर हो जाते हैं, भूल जाते हैं। अगर दिन में, दिन में एक बार दो बार कोई दूसरा फैमिली मेंबर दबा दे तो आपको याद रहेगा। दिन में पांच बार तो आपको इसे जरूर दबाना है। एस टी एट को, main point S T eight है और उसके बाद एस टी सेवन है। एस टी एट और एस टी सेवन के अलावा S T thirty six acupressure point का मैंने अभी जिक्र किया था, वो कोल्ड फीट को भी दूर करने में फायदा करेगा। और बहुत सारे घरों में बच्चों के लिए खासकर, या जो थोड़े एजेड होते हैं, ओल्ड होते हैं, उनके तलवे की सोने से पहले तलवों की मालिश किया कर, करते हैं। बहुत सारे परिवारों में ये आदत है, कल्चर है, सोने से पहले पैरों की मालिश करना। तेल से मालिश करें या आप डायरेक्ट मालिश करें, ये एक अच्छी आदत है। तो हमें मालिश करनी चाहिए, उससे भी ब्लड सर्कुलेशन जो है वो अच्छा होता है। और अगर पूरी तलवे की मालिश करने में अगर आपको लगे कि ज़्यादा समय लग रहा है, समय आपके पास कम हो, तो आप टिप्स ऑफ the toes, जो पैरों की उंगलियां हैं उनकी जो टिप्स हैं उनका कम से कम कर लिया करें, क्योंकि पूरे तलवे में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो पार्ट है वो टिप्स ऑफ the toes है। हमारे हाथों में भी टिप्स ऑफ the fingers हैं रिलेटिवली ज़्यादा इंपॉर्टेंट, और पैरों में पैर, तो हाथों और पैरों में पैर का मसाज ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि यांग मेरिडियन जो है ना वो पैर में ज़्यादा एक्टिव होनी चाहिए। तो अगर दोनों का कर सके तो वेल एंड गुड, अगर दोनों का नहीं कर सकते तो कम से कम पैरों का कर ले। तो पैरों का मसाज, पैरों के टिप्स का मसाज करेंगे तो ये कोल्ड फीट को कम करने में काफ़ी फायदा फायदा पहुंचाएगा। और जैसे पहले हमने देखा था हमें गर्म चीज़ों का सेवन करना चाहिए, अदरक है, हल्दी है, इन सभी का सेवन करना भी फायदा करता है।
सर यहाँ पर क्या हम अ, सूर्य भेदी प्राणायाम जो आपने बताया हमें वो कर सकते हैं क्या?
बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं। सूर्यभेदी प्राणायाम सर्दी में होने वाली किसी भी समस्या में बहुत फायदा करता है।
ओके, और जो मुद्रा के बारे में आपने जिक्र किया।
सूर्य मुद्रा, यस, पांच से पंद्रह मिनट दिन में तीन बार या दो बार हम सूर्य मुद्रा कर सकते हैं।
जी। कि सर कोई पर्टिकुलर टाइम है इन मुद्राओं को करने का?
ऐसा कुछ नहीं, जब भी आपको फुर्सत है, जब भी आपको याद है, आप मुद्रा कर सकते हैं। मुद्रा में कोई विशेष टाइम का महत्व नहीं है।
ओके सर, क्या यहाँ पर हम कोई कलर अ, कलर थेरेपी का इस्तेमाल कर सकते हैं क्या, अ, जो सूर्य की शक्ति को और ज्यादा बढ़ा पाए?
हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि WINTER में हम कपड़े अधिक पहनते हैं, है ना?
जी।
हम सॉक्स पहनते हैं, बहुत लोग हाथ में दस्ताने भी पहनते हैं, तो कपड़ों से अगर कवर हो गया तो फिर कलर थेरेपी काम नहीं आ सकती है। लेकिन फिर भी अगर दोपहर में अगर धूप में आप बैठ रहे हैं, धूप में बैठना बहुत फायदेमंद है। अगर आपके लिए संभव हो तो धूप में आधे घंटे के लिए जरूर बैठा करें। ज़्यादा फिक्र मत करें कि चेहरा सांवला हो जाएगा, मेन तो हेल्थ है। और अगर किसी, अगर आपका कंसर्न है तो आप अपनी पीठ को सूर्य की तरफ रखें, तो पीठ तो और कपड़ों के ऊपर भी सूर्य प्रकाश लगे तो गर्मी मिल जाएगी। अगर आप सूर्य में बैठते हैं सूर्य प्रकाश में, और अगर आपको ध्यान करने का मौका मिलता है, अगर थोड़ा सा आप आराम से बैठ पा रहे हैं, कंफर्टेबल सीट है, तो आप एक म्यूजिक लगाकर सूर्य प्रकाश में ध्यान में भी बैठ जाया करें ना। तो ध्यान में हम ऊर्जा तो यूं भी कमाते हैं। स्पिरिचुअल रियलिटी वीडियो आपने देखा होगा, जब हम meditation में शून्य होते हैं तो हमारे अंदर कॉस्मिक एनर्जी उतरती है। अब अगर सूर्य प्रकाश में बैठकर आप ध्यान में बैठ कर रहे हैं तो डबल फायदे, आपका जो meditation का कॉस्मिक एनर्जी आएगी वो भी है, और सूर्य प्रकाश में बैठे हुए हैं तो सन की भी एनर्जी आ रही है। तो अगर सूर्य प्रकाश में बैठकर अगर आप ध्यान कर रहे हैं, जब आपका मन शांत हो जाता है, और जिसको ब्रेन साइंस के लैंग्वेज में कहते हैं अल्फा थीटा डेल्टा, तो अगर अल, आप अल्फा में पहुंच जाते हैं तो आप सूर्य से ना संवाद भी कर सकते हैं। ये बहुत लोगों के लिए अचंभा लगेगा, इट इज पॉसिबल. आप सूर्य से प्रार्थना कर सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मुझको अपनी प्राण ऊर्जा दो। तो नॉर्मली हम जब बात, जो नॉर्मल हम बातचीत करते हैं, इस समय हमारा ब्रेन बीटा स्टेट में है। बीटा स्टेट में अगर आप प्रार्थना करेंगे तो इसका इफेक्ट उतना नहीं होता है, लेकिन अगर आप रिलैक्स हो जाते हैं, जो कि हम meditation करते हैं तो रिलैक्स हो जाते हैं, हम अल्फा में चले जाते हैं। अल्फा में जाकर अगर आप प्रार्थना करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं सूरज से, तो आप कनेक्ट हो जाएंगे। करके देखिएगा, आपको फील होगा। बहुत सारे ध्यानियों का यह अनुभव रहा है। बहुत सारे ध्यानी जानते हैं कि हम ध्यान में तो हम किसी भी डिपार्टेड सोल से भी बात कर लेते हैं, हम एसेंडेड मास्टर से बात कर लेते हैं, तो हम सूर्य से भी बात कर सकते हैं। और बात यही करनी है कि अपने हमें थोड़ी अपनी ऊर्जा दो। लेकिन ये अच्छा हो आपको अल्फा में अगर आप आके करेंगे तो, और ध्यान में बैठेंगे, थोड़ा सा म्यूजिक सुनेंगे, सांसों पे ध्यान लगाएंगे, तो आप अल्फा में बहुत आसानी से आ जाएंगे। तो आधे घंटे के लिए सूर्य प्रकाश में बैठना, सूर्य से बात करना, सूर्य से रिक्वेस्ट करना। और अगर आपको पता हो कि जैसे हमने अभी हार्ट ऑर्गन और स्प्लीन ऑर्गन की बात करी, जो हमारे ठंडे हाथ पांव हैं उस बीमारी में, तो आप सूर्य प्रकाश की ऊर्जा को अपने हृदय में और अपने स्प्लीन में जाने के लिए भी आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं। हार्ट कहाँ होता है ये तो ज़्यादातर लोगों को पता है, क्योंकि मूवी देख देख के हमें पता है कि कहाँ पर गोली लगती है तो इंसान की जान नहीं बचती, या हम हाथ रख के धड़कन भी महसूस कर लेते हैं। लेकिन जो स्प्लीन ऑर्गन है वो हमारे पेट में अपर पोर्शन में है, जो हमारे रिब के जहाँ पे खत्म होते हैं वहीं पर है। और इनफैक्ट ये थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है सांस के साथ, थोड़ा सा हम जब सांस लेते हैं तो हमारा पेट थोड़ा मूव करता है, तो ये उस कॉर्नर पे है जो जहाँ पे रिब खत्म हो रहा है और अब पेट शुरू हो रहा है, उस जगह पे बाएँ तरफ उस कॉर्नर में स्प्लीन ऑर्गन है। तो हार्ट ऑर्गन को और स्प्लीन ऑर्गन को हम सूर्य से प्रार्थना करके हम सूर्य ऊर्जा को अपने भीतर इन्वोक कर सकते हैं, ले सकते हैं, और यह भी बहुत फायदा करता है।
Thank you so much sir, ये जो आपने बताया कि हम किस तरह से अपने अंदर सूर्य की जो ऊर्जा है उसको और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं।
जी।
और सर्दियों में मेनली हमें ज़रूरत तो सूर्य ऊर्जा की ही होती है। जब हम सूर्य की रोशनी में, धूप में जब हम बैठते हैं तो हमें कितना अच्छा गुनगुना गुनगुना एहसास होता है और हीलिंग भी वहाँ पर हमें फील होती है।
यस। हाँ हाँ। यस।
सर, आपने सन के बारे में इतने सारे एक्सरसाइज बता दी, इसके साथ ही ना एक और है जो कि सूर्य त्राटक यानी सन गेजिंग, जिसके बारे में आप बात करते हैं, लेकिन आपने बताया है कि उससे हम आंखों में बड़ा फायदा मिलता है, लेकिन क्या और भी समस्याओं को हील करने में सूर्य त्राटक काम करता है?
हाँ, सूर्य त्राटक, सूर्य ध्यान दुनिया की आधी बीमारियों को दूर कर सकता है। ये बात बहुत सारे दर्शकों के लिए, बहुत सारे लोगों के लिए चौंकाने वाली होगी। देखिए, ऊर्जा विज्ञान में हमने सुना है, सीखा है, ऊपर सूरज है, नीचे पृथ्वी है और बीच में हम हैं। हम सूरज की एनर्जी को लेते हैं और पृथ्वी की एनर्जी को लेते हैं भौतिक तल पर, और ऊर्जा इथरिक बॉडी चक्रा के लेवल पे हम ब्रह्मांड की ऊर्जा लेते हैं। तो सूरज की ऊर्जा का तो इतना बड़ा रोल है। अगर हम सूर्य की ऊर्जा का अपने जीवन में सूर्य की ऊर्जा लेना सीख लें तो हमारी आधी बीमारी ठीक हो सकती है। कौन कौन सी बीमारी? Cervical, back pain, varicose vein, बहुत सारी बीमारी सूर्य त्राटक से ठीक हो सकती है। सूर्य त्राटक सिर्फ आंखों के लिए नहीं होता, हाँ आंखों के लिए भी होता है। और मैंने फर्स्ट ईयर एमबीबीएस में अपना चश्मा जो है वो सूर्य त्राटक करके उतारा है, तो मैं खुद लिविंग प्रूफ हूं कि सूर्य त्राटक फायदा करता है। अगर आंखों का चश्मा उतारना चाहते हैं तो तीन महीने से छह महीने के सूर्य त्राटक के अभ्यास से सूर्य आंखों का चश्मा उतारा जा सकता है। तो सूर्य त्राटक अगर हम करते हैं तो हम सूर्य की ऊर्जा से, सूर्य की रोशनी से डायरेक्ट जुड़ जाते हैं। तो हम अगर सूर्य प्रकाश में बैठे हैं तो थोड़ी थोड़ी ऊर्जा ले रहे हैं, अगर हम सूर्य त्राटक कर रहे हैं तो हम ज्यादा ऊर्जा ले रहे हैं, तो वो अधिक फायदेमंद है। सूर्य त्राटक बहुत अच्छी पद्धति है, हमें उसका उपयोग करना चाहिए।
तो सर, सूर्य त्राटक हमें करना कब चाहिए? कोई टाइमिंग पर्टिकुलर ऐसा है कि सुबह के टाइम करना है या शाम के टाइम पर करना है?
देखिए, विंटर के मौसम में तो सूरज हमें हर, हर समय अच्छा लगता है, दोपहर का सूरज भी अच्छा लगता है।
प्रिफरेबली जो अर्ली सूरज है और जो लेट सूरज है, जो भी अलग अलग जगहों पे, क्योंकि बहुत सारे लोग शहरों में रहते हैं और शहरों में सूरज जो है, सुबह का सूरज हमें कम दिखता है, नहीं दिखता है। तो जिस, जो भी आपके लिए पॉसिबल है, अर्लीस्ट और सबसे लेट, उस टाइम में आप सूरज को रोशनी का प्रयोग सूर्य त्राटक के लिए कर सकते हैं। हाँ, जब WINTER के अलावा बाकी के मौसम में आपको सूर्योदय के सूरज में करना चाहिए जब आप बिगनर्स लेवल पे होते हैं, यानी कि शुरुआती एक साल। जब आपको अभ्यास करते हुए छः महीने एक साल जब हो जाते हैं, तब आप किसी भी समय ध्यान सूर्य त्राटक कर सकते हैं। दोपहर के समय भी सूर्य त्राटक किया जा सकता है। जब मैंने पहली बार सूर्य त्राटक के प्रोसेस को देखा था बंगाल के स्वामी उमाशंकर के द्वारा, तब तो अगस्त का महीना था और दोपहर के दो बजे उन्होंने लगभग 20-22 मिनट सूर्य त्राटक करके दिखाया था। अगस्त का महीना तो बहुत गर्मी का मौसम होता है, लेकिन फिर भी उन्होंने 20 मिनट के लिए सूर्य त्राटक किया था। तो ये, लेकिन ये एक उच्च साधक के लिए है जो कई सालों से कर रहे हैं। बिगनर्स के लिए बाकी के मौसम में सुबह का सूरज करना चाहिए। WINTER के टाइम में हम किसी भी टाइम कर सकते हैं और अपने आंखों पे आप जोर ना दें, आप आराम से सूरज को देखें, सूरज के थोड़ा सा ऊपर देखें। देखिए, सूरज को देखना और सूरज को थोड़ा सा ऊपर देखना, दोनों में थोड़ा सा फर्क है। जब हम सूरज के ऊपर देखते हैं तब हमारे जो आंखों का जो सफेद पार्ट होता है, जिसको कंजक्टाइवा बोलते हैं, वो आंख सूर्य की रोशनी के सामने आता है। तो जो यूवी रेज का कंसर्न कुछ लोगों को है, ऐसे यूवी रेज का कंसर्न बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ज़्यादा नुकसानदायक नहीं है, लेकिन चलिए मेडिकल में ये कंसर्न आता है। तो अगर अगर हम सूरज को थोड़ा सा ऊपर देख रहे हैं, white portion of conjunctiva, white portion of eye जो कंजक्टाइवा कहते हैं, वो जब सूर्य के सामने है तो कंजक्टाइवा को कोई नुकसान यूवी रेज से नहीं होता। जो ब्लैक पोर्शन है कॉर्निया, उसको हम बचा सकते हैं। और आप शुरुआत जब करें तो 30 सेकंड 40 सेकंड से ही करें, एक मिनट, उससे ज़्यादा मत करें। जब रोज आप सूर्य ध्यान कर रहे हैं तो 10 से 15 सेकंड एक दिन में बढ़ाएं। बहुत धीरे धीरे बढ़ाना है, बहुत जेंटल रहना है। और धीरे धीरे आप बढ़ाएंगे तो आपका शरीर हैबिचुएटेड रहेगा और कोई नुकसान नहीं होगा। बहुत लोग जोश में आके अचानक से ज़्यादा करते हैं। और इसमें थोड़ा ध्यान ये रखना है कि थोड़ी ग्राउंडिंग करनी है। ग्राउंडिंग करने का मतलब होता है अपने पैर को मिट्टी पे या घास पे रखना, या तो उसी समय या बाद में कभी। कभी-कभी कुछ लोग ऐसा बताते हैं कि जब वो सूर्य त्राटक कर रहे हैं तो कुछ दिनों के बाद उनकी आंखों में जलन जैसी लगने लगती है। तो जलन लग रही है, इसका मतलब है कि आपकी आंखों में सूर्य प्रकाश अधिक जा रहा है और ग्राउंडिंग कम है। घबराने की कोई बात नहीं है, बस आप अपने सूर्य प्रकाश त्राटक का जो ड्यूरेशन है उसको कुछ सेकंड के लिए कम करें। जिनको जलन की समस्या हो उनके लिए, सभी को तो होती नहीं है। और ग्राउंडिंग करें मतलब आप मिट्टी पर, जमीन पर बैठे या लेटे।
आप अपने घर पे भी जब आप सूर्य त्राटक आपने किया हो, उसके बाद अगर अपने बेड पे भी अगर आप पाँच मिनट लेट जाएँगे तो वो भी कुछ हद तक आपकी ग्राउंडिंग कर सकता है। वैसे अगर मिट्टी मिल जाए, घास मिल जाए तो वो बेस्ट है। तो ग्राउंडिंग कर लेंगे तो सूर्य त्राटक के कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई भी घबराने की बात नहीं है, यूवी रेज हमें कोई नुकसान नहीं करता है। और एक बात और भी है जो स्वामी उमाशंकर हमें सिखाते हैं कि सूर्य को हमें अपना मित्र समझना चाहिए। सूर्य हमारा मित्र है भी, हमारा, हमें वो जीवनदायी है। जो भी हम भोजन करते हैं वो सूर्य की रोशनी से ही तो बनता है। कार्बोहाइड्रेट खाते हैं, जो भी प्लांट स्टोर करता है सूरज की एनर्जी को तो स्टोर करता है। तो सूर्य तो हमारे लिए बहुत फायदेमंद है, हमारा मित्र है। तो जब भी आप सूरज की रोशनी में बैठें, सूरज पर त्राटक करें, आप ये भाव रखें कि सूर्य तो मेरा मित्र है, सूर्य मेरा हितैषी है, सूर्य हम कल्याणकारी है। अगर आपके भीतर कल्याणकारी की भावना, मित्र की भावना है, तो कभी भी एक दोस्त दूसरे दोस्त को नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो सूर्य की रेज, यूवी रेज आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगी। मित्रता की भावना रखने से हम साइड इफेक्ट से बच सकते हैं।
Thank you so much sir, ये जो आपने बताया है कि हमें सूर्य के प्रति मित्रता का भाव रखना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि लोगों को लगता है कि सन से यूवी रेज मिलती हैं, तो एक हीन भावना कहीं ना कहीं मन में सूर्य के प्रति डेवलप हो जाती है और उसकी वजह से हम थोड़ी सी दूरी वहां से बनाना शुरू कर देते हैं और वहीं हम ये चीज़ भूल जाते हैं कि जबकि सूर्य तो प्राणदायी है, सूर्य से कितना प्राण प्लांट्स में आता है और वही प्लांट्स हम कंज्यूम करते हैं जिससे हमारा शरीर चल रहा है, हम सारे मूवमेंट कर रहे हैं।
हाँ। यस। हाँ। यस।
तो हमें ध्यान देने की जरूरत है कि हमें सूर्य प्राण को थोड़ा सा बढ़ाना है और इसके साथ ही जब भी सर्दी का मौसम आने लगता है तो हमें खुद ब खुद धूप में बैठने की इच्छा होने लगती है।
हाँ।
तो बॉडी का भी इंडिकेशन होता है कि आपको अब सूर्य के प्रकाश में जाना है, सूर्य से बात करनी है, सूर्य के साथ मित्रता बढ़ानी है।
हाँ।
तो सर इसी के साथ अब मैं बढ़ती हूँ अगली समस्या की ओर। अगली जो समस्या है वो है निमोनिया। और देखा जाता है कि सर्दियों में ये समस्या ज्यादा होने लगती है, छोटे बच्चों में ज्यादा होने लगती है। तो मैं सबसे पहले तो निमोनिया को समझना चाहूंगी कि ये क्या होता है।
देखिए, निमोनिया तो वैसे एक इन्फेक्शन है, एक बैक्टीरिया के इन्फेक्शन होता है, लेकिन ये जो इन्फेक्शन है ये बेसिकली इम्यूनिटी कम होने से होता है। देखिए, एलोपैथी में कोई भी इन्फेक्शन है तो उसको कंट्रोल करने के लिए एंटीबायोटिक की अप्रोच करते हैं, लेकिन प्राकृतिक चिकित्सा में, आध्यात्मिक चिकित्सा में हम खुद को मजबूत करने की, हमारी इंटरनल एनर्जी को बढ़ाने के लिए बात करते हैं। तो अगर किसी बच्चे को निमोनिया होता है, इन्फेक्शन होता है, तो ये बात समझने की उसकी विंटर में इम्यूनिटी, उसकी ठंड जल्दी लग गई और इन्फेक्शन हो गया, तो ठंड से बेसिकली बचा के रखना है। और गर्मी, बच्चे थोड़े ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, तो बच्चों के मामले में हमें थोड़ा ज़्यादा केयर करने की जरूरत पड़ती है। सीनियर सिटीजन, ओल्ड पीपल भी ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, उनके लिए भी हमें थोड़ा ज़्यादा केयर करने की जरूरत पड़ती है। बच्चों के कमरे में और बूढ़ों के कमरों में हीटर लगा के रख सकते हैं ताकि ठंड से बचें। ठंड में खुली हवा में अचानक से कभी ना जाएं और जब भी जाएं तो प्रॉपरली कवर करके ही जाएं। थोड़ा सा भी चांस बच्चों के मामले में नहीं लेना चाहिए।
तो अगर ठंड से बचा के रखेंगे तो निमोनिया की संभावना कम रहेगी और बाकी इम्यूनिटी का बढ़ाने के लिए बच्चों के माता पिता को ध्यान करना चाहिए। देखिए बच्चे, छोटे बच्चे तो ध्यान नहीं करेंगे, है ना, जब तक पाँच साल का बच्चा नहीं होता है तब तक तो ध्यान वो, वो नहीं कर सकता, लेकिन माता पिता की एनर्जी बच्चों की में ही जाती है। तो बच्चों के माता पिता का एक रोल, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अपने ध्यान करते हुए अपनी एनर्जी बढ़ाएँ और उनकी एनर्जी अगर अच्छी रहेगी तो उनके बच्चे की एनर्जी भी अच्छी रहेगी। तो रेगुलर meditation भी यहाँ पर बहुत हेल्पफुल है।
तो सर जैसे बच्चा छोटा है या फिर कोई बुजुर्ग जो हैं उनको समस्या अगर ध्यान करने में हो रही है तो क्या उनके पेरेंट्स ध्यान कर सकते हैं?
हाँ, अगर अ, किसी फैमिली में अगर कोई ऐसा पर्सन है जो ध्यान नहीं कर पा रहा है, है ना, तो उनके फैमिली मेंबर उनके पास बैठकर, उनके साथ ध्यान में बैठकर और उनको उनको अगर छोटा बच्चा है फिर तो वो बस पास में सो रहा है तो ठीक है, या गोद में सो सकता है। अगर कोई ओल्डीज हैं तो उनको हम रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप पाँच मिनट के लिए कोशिश करें और फिर वो चाहे वो जो करें या वो अपना लेट जाए, बाकी लोग साथ में ध्यान कर सकते हैं। तो ग्रुप meditation, अगर परिवार के सभी सदस्य एक साथ ध्यान में बैठते हैं तो ये बहुत अच्छी एनर्जी को जनरेट करता है और इससे हमारे भीतर प्रेम भी बढ़ता है। आज के समाज में बहुत सारे परिवारों में ये समस्या है कि परिवार के सदस्य लोग अपने अपने मोबाइल में बिजी रहते हैं और एक दूसरे के साथ समय कम बिताते हैं। तो अगर साथ में ध्यान करने के लिए बैठेंगे तो कम से कम आधे घंटे के लिए, चालीस मिनट के लिए तो समय मिलेगा ना, जब एक साथ सब साथ साथ में आ रहे हैं, तो ये प्रेम बढ़ाने के लिए भी अच्छा है। और अगर हम meditation में एनर्जी का लैंग्वेज समझें तो एक और एक मिलकर ग्यारह होते हैं। अगर दो व्यक्ति अगर साथ में ध्यान में बैठ रहे हैं तो वो दूसरे के ध्यान ध्यान की ऊर्जा से भी खुद को लाभ पाते हैं। इसलिए ग्रुप meditation पीएसएसएम में ग्रुप meditation में बहुत जोर दिया गया है। पीएसएसएम के अलावा भी स्वामी शिव कृपानंद हैं गुजरात में, वह भी ग्रुप meditation में बहुत जोर देते हैं। टॉर्कम स्ट्राइडारियन ग्रुप meditation पर बहुत जोर देते हैं। ग्रुप meditation चाहे वो ग्रुप दो व्यक्ति का ही क्यों ना हो, तीन व्यक्ति का ही क्यों ना हो, ग्रुप meditation का ये मतलब नहीं है कि हम pyramid meditation सेंटर में जा रहे हैं पूर्णिमा के दिन, वहाँ पे बीस पच्चीस लोग ध्यान कर रहे हैं तभी ग्रुप meditation है। अगर एक परिवार में तीन लोग, चार लोग या दो लोग भी अगर एक साथ बैठे हैं तो भी वो ग्रुप meditation है और उससे दोनों व्यक्ति को ध्यान में फायदा मिलता है, लाभ मिलता है। तो हमें आधे घंटे के लिए, चालीस मिनट के लिए, एक घंटे के लिए, डिपेंडिंग अपॉन कि फैमिली में कितना कितना आपस में ध्यान की समझ है, कितना उनके पास समय है, हमें ध्यान के लिए कुछ देर तो साथ में ध्यान में बैठना चाहिए।
ओके, तो हम कह सकते हैं कि जो समस्या है निमोनिया की, इसमें भी अगर हम ध्यान में बैठते हैं तो हमें इससे लाभ मिल सकता है।
बिल्कुल, बहुत लाभ मिलता है।
तो सर इसमें और कुछ कर सकते हैं क्या हम कि और भी ज़्यादा हमें लाभ मिले या फिर निमोनिया की जो समस्या है वो जीवन में आए ही ना?
देखिए, जितना हम अपनी इम्यूनिटी अच्छी रखेंगे, जितना हम अपने आप को ठंड से बचा कर रखेंगे, उतना हम बचे रहेंगे। अब अगर इन्फेक्शन हो जाए तो यहाँ पे मैं कलर थेरेपी बताना चाहूँगा कि छोटे बच्चों के मामले में कलर थेरेपी बहुत अच्छी होती है, क्योंकि हम आराम से कलर लगा सकते हैं, है ना। बच्चे को हाथ पानी से धोना कम धोना होता है, नहीं धोना होता है। तो हमारे इंडेक्स फिंगर पे हर फिंगर पे अंदर की तरफ बाहर की तरफ तीन ब्योल मेरिडियन होते हैं। तो यहाँ पे भी तीन ब्योल मेरिडियन है, L I meridian, triple warmer meridian और एस I meridian. तो जो एल I meridian है हमें उसको उस पर काला रंग लगाना है। तो बस बहुत आसानी से हम एक काला रंग का मार्कर लें और जो हमारा जो नेल है, नेल का जो ये साइड का जो बॉर्डर है, साइड बॉर्डर के ऊपर करते हुए हम इसको स्ट्रेट सीधा खींच लें ऐसे। जो नेल का जो साइड का जो बॉर्डर है उस पर करते हुए हम उसके नीचे सीधा स्ट्रेट सीधा आ जाए। तो ये L I meridian, बियोल L I meridian को हमने ब्लैक कलर से सिडेट किया है। तो ये इन्फेक्शन, हर तरह के इन्फेक्शन को कंट्रोल करने में ये फायदा करता है और ये हमें दोनों हाथों में करना है। और जब एक बार कलर लगाते हैं तो तीन घंटे से छः घंटे के लिए कलर हमें लगा के रखने, रखना चाहिए, तो वो आइडियल है। तो कलर थेरेपी के माध्यम से हम इन्फेक्शन को कंट्रोल कर सकते हैं।
ओके, तो सर इसके साथ ही मैं अगले समस्या की ओर बढ़ना चाहूँगी जो कि है ड्राई स्किन की, और इसके साथ ही मैं समझना भी चाहूँगी आपसे, अस्थमा पर भी बात करना चाहूँगी, जॉइंट पेन पर भी बात करूँगी, लेकिन सबसे पहले मेरे जो हमारे जो व्यूअर्स हैं, अस्थमा के जो समस्या जिनको है और आ, सर्दियों के मौसम में समस्या ज़्यादा ट्रिगर होने लगती है, अस्थमा के अटैक्स उनको ज़्यादा आने लगते हैं, तो पहले उनके बारे में बात करना चाहूँगी कि उनको क्या हम कैसे सहायता कैसे पहुंचा सकते हैं उन तक।
जी। देखिए, अस्थमा एक एलर्जिक रिएक्शन माना जाता है और इसमें हमें सांस लेने में तकलीफ होती है। एनर्जी मेडिसिन के अंदर में सांस लेने में तकलीफ होती है कि छोड़ने में तकलीफ होती है, उसके अनुसार से एक्यूप्रेशर पॉइंट बदल जाते हैं। तो अस्थमा में सांस लेने में तकलीफ होती है, तो उसके लिए हमारे पास एक बहुत अच्छा एक्यूप्रेशर पॉइंट है L U five. L U five जो है वो हमारी कोहनी पर है। कोहनी पर जो आगे जो फोर आर्म जो मुड़ रहा है उसके ऊपर थंब की लाइन में इस L U five acupressure point पर अगर हम मसाज करते हैं दोनों हाथों में, एक बार में लगभग दो मिनट के समय के लिए और ऐसा दिन में पांच बार, तो रेगुलर रूप से अगर हम L U five acupressure point को मसाज करें तो ये अस्थमा को कंट्रोल करने में बहुत फायदा करता है। अस्थमा एलोपैथी में एक लाइलाज बीमारी है, लेकिन एनर्जी मेडिसिन में एक्यूप्रेशर में इसका बहुत अच्छा इलाज है। अगर L U five acupressure point पे काम करते हैं तो आप अपने अस्थमा को बहुत अच्छा कंट्रोल कर सकते हैं। आपको अटैक्स आने कम हो जाएंगे और फिर बाद में आप करते रहेंगे तो हो सकता है आएंगे भी नहीं। तो एल यू फाइव पे काम करके आप अपने अस्थमा की एनर्जी को ठीक करें।
सर इसके साथ ही परिवर्तन की श्रृंखला pmc hindi चैनल पर चल रही है। हर शुक्रवार को शाम साढ़े सात बजे हम सभी बैठ करके परिवर्तन की श्रृंखला को देखते हैं, परिवर्तन सीजन फोर देखते हैं। तो अस्थमा में हम क्या अफर्मेशंस इस्तेमाल कर सकते हैं? हालांकि हम परिवर्तन में भी बात कर रहे हैं, लेकिन जब अब डिस्कस कर रहे हैं अस्थमा को तो अब जानना चाहूंगी कि कौन से अफर्मेशन इस्तेमाल करें।
यस, देखिए अफर्मेशन तो बहुत फायदेमंद है। अगर हम अपने माइंड को चेंज कर लेते हैं तो हेल्थ तो अपने आप आ ही जाता है। तो अस्थमा में देखिए क्या होता है कि हम सांस नहीं ले पाते। सांस कब नहीं ले पाते हैं? जब ऐसी कोई परिस्थितियाँ हो, मैं मेंटल कंडीशन के रूप में बोल रहा हूँ, जब कोई परिवार में कोई ऐसा माहौल है जब काम करने की आज़ादी नहीं है, जीने की आज़ादी नहीं है, या जितना आज़ादी वो पर्सन चाहता है उससे कम है, और ये रिलेटिवली बचपन में ज़्यादा होता है। किसी फैमिली में अगर घर में डोमेस्टिक वायलेंस हो, किसी कारणों से कोई पिता या कोई भी फैमिली मेंबर, माता अगर ज़्यादा गुस्सा करती है, ज़्यादा झगड़ा होता है और कुछ ऐसा बच्चे को लगता है कि ये घर का एनवायरनमेंट जो है वो सेफ नहीं है, मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, मैं ठीक से ना जी नहीं पा रही हूँ, ठीक से सांस नहीं ले पा रही हूँ, तो ये जो मेंटल रूप से जो उसके पास एक स्ट्रेस बनता है वो फिजिकल रूप से ट्रांसलेट हो जाता है। तो अब बहुत बार ऐसा होता है कि परिस्थितियां बदल गई, बच्चा जो है बाद में मैरिज हो गई, वो अब दूसरे घर में आ गए, अब वो परिस्थितियां नहीं है, लेकिन फिर भी जो माइंड होता है ना, सबकॉन्शियस माइंड में जो पैटर्न बन जाता है, फिर वो उसको रिक्रिएट वो करता रहता है। तो अफर्मेशन का रोल यही यहीं पर आ जाता है कि अगर हमने इस बात को समझ लिया कि हमारे भीतर कोई पैटर्न है और उस पैटर्न को समझने के लिए हमें चिंतन करना चाहिए कि क्या मेरे भीतर कोई ऐसा पास्ट में ऐसा हुआ है जब मैं कंफर्टेबल नहीं था, क्या कभी ऐसा बात थी जब मैं अपने आप से जूझ रहा था कि मुझे आज़ादी नहीं मिल रही थी। तो जब अगर हमको यह बात पैटर्न समझ में आ जाए ना, तब अफर्मेशन करना ज़्यादा फायदेमंद होगा। अगर अगर आप इतना चिंतन नहीं भी कर पाते हैं तो भी अफर्मेशन करना आपको फायदा करेगा। लुई हे की किताबों को हमें पढ़ना चाहिए। हर बीमारी के लिए लुई हे ने बहुत अच्छा अफर्मेशन दिए हैं और ये सभी आजमाए हुए हैं। हजारों लोगों ने लुई हे के बताए हुए अफर्मेशन किए, उनको फायदा हुआ और जो अफर्मेशन से फायदा हुआ वो उन अफर्मेशन को उन किताबों में लिखा गया है। अस्थमा के लिए हम अफर्मेशन यह कर सकते हैं कि मैं अपनी जिंदगी में स्वतंत्र हूं, मैं जो करना चाहता हूं वो मैं कर रही हूं, वो मैं कर रहा हूं। जेंडर वाइज आप अपना मॉडिफाई कर लीजिएगा। जो मैं करना चाहता हूं वो मैं करने के लिए स्वतंत्र हूं, मैं आराम से अपनी जिंदगी जी रहा हूं, मैं स्वतंत्र हूं, मैं आजाद हूं, मैं फ्री हूं। I am comfortable in my life. जब इस तरह के अफर्मेशंस करेंगे तो ये आपके पुराने पैटर्न को भी डिलीट करेगा, चेंज करेगा। अफर्मेशन हम बार बार करते हैं तो ये सबकॉन्शियस माइंड, अवचेतन मन में जाता है और अवचेतन मन में जाए तो आपका अस्थमा ठीक हो जाएगा। मेडिकल में, एलोपैथी में अस्थमा ठीक नहीं हो सकता, लेकिन जब हम माइंड पर काम करें, अफर्मेशन पर काम करें, एक्यूप्रेशर पर काम करें तो ये ठीक हो सकता है। बहुत बड़ी बात है, लोगों को फायदा होते हुए मैंने देखा है। अगर आप करेंगे तो आप भी फायदा पाएंगे।
Thank you so much sir, हमारे जो अस्थमैटिक जो व्यूअर्स हैं उनको जो आपने सलाह दी। एक बार मैं फिर अपने व्यूअर्स को कहना चाहूँगी, जैसा कि सर ने बताया कि अगर आपको अस्थमा की प्रॉब्लम बढ़ने लगी है तो आपको अफर्मेशंस का इस्तेमाल करना है। आपको समझने की ज़रूरत है कि क्या कुछ हमारे साथ ऐसा पास्ट में हो चुका है जिसकी वजह से हम इस तरह का फील कर रहे हैं, और जब आप उस चीज़ को समझ लेंगे उसके बाद आप मेडिटेट करेंगे और इसके साथ ही अफर्मेशंस पर ध्यान देंगे, अफर्मेशंस करेंगे तो आपकी जो समस्याएं हैं वो कहीं ना कहीं बहुत कम होने लगेगी। तो सर इसके साथ ही मैं पढ़ना चाहूंगी आगे, एक और हमारा ऐसा वर्ग है जो हम बुजुर्ग वर्ग उनको समझ सकते हैं, क्योंकि उनको जॉइंट्स की समस्या ज़्यादा होने लगती है, क्योंकि हमारे जो बुजुर्ग व्यूअर्स हैं ना उनको भी समस्या सर्दियों के बढ़ने के साथ साथ यही होती है कि अब जॉइंट्स में पेन हो रहा है, चलने में दिक्कत हो रही है, उठने बैठने में समस्या आ रही है।
हाँ।
तो उनके उनके लिए मैं आपसे समझना चाहूंगी कि जॉइंट पेन को हम कैसे ट्रीट करें इस सर्दियों।
जी। देखिए, हम अभी तक हमने जो पहले बातें करी हैं, खासकर सूर्य प्रकाश में बैठना, तो हर एक बुजुर्ग को सूर्य प्रकाश में आधे घंटे के लिए कम से कम बैठना ही चाहिए। अगर ज़्यादा बैठते हैं तो वो उनकी चॉइस है। और अब बहुत लोग बोलेंगे हम तो बैठते तो हैं, लेकिन सिर्फ बैठना ही नहीं है, बैठना है और सूर्य प्रकाश में बैठकर ध्यान में करना है और सूर्य से बात करनी है, सूर्य प्रकाश से एनर्जी लेने के लिए रिक्वेस्ट करना है। तो जब हम ऐसा करते हैं तो ये ज़्यादा फायदा करता है, है ना। सूर्य प्रकाश में आप पैसिव बैठे हैं, बस अपना बैठे हैं और मोबाइल पे व्हाट्सएप देख रहे हैं, तो ये आपको उतना फायदा नहीं करेगा। सूर्य प्रकाश में बैठे हैं और आप आंख बंद करके सांसों पर ध्यान लगा रहे हैं तो आप ज़्यादा फायदा पाएंगे। तो सूर्य प्रकाश में बैठना है और ध्यान को अपनाना है। सूर्य प्रकाश में बैठने के अलावा हम यहाँ पर एक्यूप्रेशर पॉइंट्स का बहुत अच्छा फायदा ले सकते हैं। हमारे पैर में एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है L V three, liver three. Liver three को अगर हम मसाज करते हैं तो लीवर थ्री हमारा लीवर एक्टिव होता है, हमारे भीतर जो है हीट ऊर्जा बढ़ती है और लीवर जो है जॉइंट्स के लिए लीवर ही जिम्मेदार होता है, लीवर थ्री की एनर्जी जो जिम्मेदार होती है। तो लीवर थ्री की एनर्जी अगर एक्टिव होगी तो जॉइंट जो है वो आपके हल्के रहेंगे, खुले रहेंगे, उनमें दर्द नहीं होगा, कम होगा। तो L V three acupressure point का दो दो मिनट के लिए दिन में पांच बार आप मसाज करेंगे, ये बहुत फायदेमंद है।
सर इसके साथ ही क्या जोड़ों की मसाज भी कर सकते हैं, जॉइंट्स की मसाज कर सकते हैं?
यस, बहुत अच्छा कर सकते हैं। जो जोड़ की मसाज जो करेंगे, अब यहाँ पे थोड़ा सा अगर हम नाड़ियों का डिस्ट्रीब्यूशन समझें, पृथ्वी प्राण और सूर्य प्राण दो तरह की नाड़ियां होती हैं। तो सूर्य प्राण की नाड़ियों का मसाज ज्यादा फायदा करेगा। तो अब जैसे घुटने के एग्जाम्पल में मैं बताऊं कि घुटने में जो एंटेरोलेटरल सरफेस है, जहां से स्टमक की नाड़ी S T thirty six acupressure point जो है, वो ये जो नाड़ियां हैं वो लंबाई में है। तो एस टी थर्टी सिक्स जहां पर है उस जगह पे उससे नीचे और उससे ऊपर अगर हम उस लाइन में मसाज करेंगे तो ये सबसे ज्यादा फायदेमंद है। बाकी भी मसाज कर सकते हैं, जोड़ों पर चारों तरफ से मसाज कर सकते हैं। मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और ये काफी फायदा करता है। जोड़ों के मसाज के अलावा हम सुजोक थेरेपी का उपयोग कर सकते हैं।
सर इसके साथ क्या यहाँ पर सुजोक थेरेपी भी काम आती है?
यस, सुजोक जॉइंट्स पेन के मामले में बहुत इफेक्टिव है और भी बहुत सारे कंडीशन में इफेक्टिव है। देखिए, जॉइंट पेन में ज़्यादातर घुटनों का दर्द होता है। पहले मैं घुटनों दर्द की बात कर लेता हूँ, बाद में किसी भी जॉइंट के लिए हम कर सकते हैं। तो हमारे सुजोक में आ, हमारे जो मिडिल फिंगर है और जो रिंग फिंगर है, इन दोनों को पैर कहा जाता है।
और इस पैर में भी दो ज्वाइंट है, हमारे पैर में भी दो ज्वाइंट है, घुटने का ज्वाइंट और एंकल टखने का ज्वाइंट। तो जो ऊपर का ज्वाइंट है वो घुटने का ज्वाइंट है और नीचे का ज्वाइंट जो है वो एंकल ज्वाइंट है। तो अगर हमारे घुटने में दर्द होता है तो हम अपने इस ज्वाइंट को चारों तरफ से मसाज किया करें। धूप में बैठ के या अपने घर में बैठे हुए हम इस ज्वाइंट को चारों तरफ से मसाज करेंगे। तो इस ज्वाइंट को मसाज करने के साथ साथ हम इसे थोड़ा सा ऊपर और थोड़ा सा नीचे भी मसाज कर लें। तो मेन हमें मसाज जो है वो हमें इस ज्वाइंट का करना है। ये जो ज्वाइंट है चारों तरफ से। सुजोक में कुछ लोग यहाँ पर मेथी का दाना लगाते हैं, अगर आप वो लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं। मैं इजी का इजी मेथड में मैं ज़्यादा बढ़ता हूँ। अगर आप सिर्फ अपने हाथ से सुजोक के रिंग्स भी आया करते हैं, अगर आपके आसपास कोई एक्यूप्रेशर की दुकान हो तो वहाँ से आप सुजोक का रिंग ला सकते हैं। सुजोक के रिंग से भी आप यहाँ पे मसाज कर सकते हैं। रिंग नहीं है, आप सिर्फ अपने हाथ से चारों तरफ से इसको मसाज कर सकते हैं। तो आप जब इसका मसाज करेंगे तो ये जॉइंट की एनर्जी जो है वो बढ़ने लग जाएगी। आप यहाँ पे कलर थेरेपी का यूज कर सकते हैं। कलर थेरेपी के रूप में यहाँ पे लाल रंग का प्रयोग और हरे रंग का प्रयोग किया जा सकता है। आप लाल रंग को अगर आप इस जॉइंट पे चारों तरफ से लगा देते हैं, मैं आपको लगा के एक बार दिखा देता हूं। हम इसे जिगजैग करेंगे। मैंने एक जॉइंट पे किया है, आप ऐसा मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर दोनों पे करेंगे और दोनों हाथों में करेंगे। हम चारों तरफ से अच्छे से आप इसको डार्क कर लें तो, और लाल रंग का भी प्रयोग किया जा सकता है और ग्रीन कलर हरे रंग का भी प्रयोग किया जा सकता है। तो पहले आपको दो मिनट तीन मिनट मसाज करना है और बाद में आपको यहाँ पे चारों तरफ से लाल रंग लगा लेना है या हरा रंग लगा लेना है। तो ये लाल रंग या हरा रंग लगाने से इस एरिया में, नी के एरिया में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ने लगेगा। जो लाल रंग होता है वो ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। जहां भी हम कहीं लाल रंग लगाते हैं, लाल रंग लगाने के प्रभाव से उस एरिया में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाता है। तो ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाए तो जो ठंड बढ़ने के कारण जोड़ का दर्द हो रहा है वो ठीक हो जाएगा। तो ये बहुत सुजोक थेरेपी नी जॉइंट के पेन में बहुत अच्छी है। नी के अलावा अगर किसी को हाथ पैर की उंगलियों में दर्द होता है, जब ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो कुछ लोगों को पैरों की उंगलियों में भी दर्द हो जाता है। तो आप पैरों में ही अपने सभी उंगलियों का अच्छे से मसाज करें। हीटर के सामने तेल लगा के कर सकते हैं या बिना तेल का भी कर सकते हैं। पांचों उंगलियों को और खासकर अंगूठे के अलावा चार छोटी उंगलियों का इसका मसाज अच्छे से करें। और जैसे यहाँ पर जॉइंट्स में मैंने कलर लगाया है, वहां पर आपको जॉइंट्स में ज़्यादा समय देना है। और अगर धूप में बैठते हैं तो आप वहां पर लाल रंग लगा लें। चारों उंगलियों के जो जॉइंट्स वाले एरिया है पैर में, वहां पर आप लाल रंग लगा लें। तो हीट से, हीटर के पास बैठकर मसाज करने से या ऐसे ही मसाज करने से, सूर्य प्रकाश में बैठकर मसाज करने से, ब्लड सर्कुलेशन के बढ़ने से जो जॉइंट का पेन होगा वो बहुत आसानी से आप पाएंगे कि आप उसको कम कर सकते हैं, बहुत आसानी से आप इससे फ्री हो सकते हैं।
Thank you so much sir, जो आपने हमारे जॉइंट पेन की जो समस्या जिनको ज़्यादा रहती है बुजुर्ग वर्ग, उनके लिए इतनी सारी जानकारी, इतनी सारी नॉलेज शेयर की। मुझे लगता है कि हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और इसके साथ ही सर बढ़ेंगे आज की एक और जो समस्या पर बात करना चाहूँगी जो है ड्राई स्किन की। सर्दियां बढ़ते बढ़ते देखा जाता है हमारे फेस पर स्किन ड्राई होने लगती है, हाथों की स्किन ड्राई होने लगती है और इसके साथ ही वाइट वाइट स्क्रैचेस अगर हम थोड़ा सा भी ऐसा कुछ कर लेते तो वो होने लगते हैं, तो ड्राइनेस की हद हो जाती है कह सकते हैं। तो इसके बारे में समझना चाहूंगी कि वहां पर क्या कारण हो जाता है सर्दी के साथ ही।
देखिए, मेन यहाँ पर बात हमें समझनी है कि जो हमारा जो स्किन है वो उतना हेल्दी नहीं है। जो स्किन का जो इंडिजिनस टिश्यूज हैं वो उतने प्रॉपर वे में नहीं है, तभी स्क्रैच करने से वहाँ सफ़ेद बन जा रही है। अगर स्किन हेल्दी हो तो स्क्रैच करने से वहाँ पे व्हाइट नहीं बनेगा। तो ये बात WINTER में प्रकट हो रही है, WINTER के कारण ये बात पता चल रही है, है ना। तो और थोड़ा मौसम का भी प्रभाव होता है, मौसम का तो इफेक्ट है, लेकिन जिन लोगों को होता है सभी व्यक्ति को नहीं होता है। ये बात भी समझनी है, जिनका स्किन पूरी तरह से हेल्दी हो उनको ये नहीं होगा। तो हमें अपने स्किन को हेल्दी रखने के लिए ध्यान रखना चाहिए। वैसे ड्राइनेस को कम करने के लिए नाभि में तेल लगाना एक बहुत अच्छा उपाय है। सोते समय या स्नान से पहले नाभि में दो बूंद चार बूंद कोई भी तेल, मस्टर्ड ऑयल सबसे कॉमन है तो मस्टर्ड ऑयल नहीं तो कोई भी सभी तेल नाभि में लगाने से वो ड्राइनेस को कम करता है। लेकिन ये हर तरह के ड्राइनेस को कम करता है। अगर फेस का या हैंड का ड्राइनेस है सिर्फ वो उसको कम करने की बात नहीं है। हमें अपने स्किन को अधिक हेल्दी रखना है और जो हमारा स्किन है वो एनर्जी मेडिसिन में लंग से जुड़ा हुआ है। इंटरेस्टिंग बात है, एनर्जी मेडिसिन में कॉम्बिनेशन जो है वो अलग तरह से लिया जाता है, एलोपैथी में ऐसा नहीं जानते मानते। तो अगर हम अपने लंग्स को हेल्दी रखें तो हमारा स्किन हेल्दी रहेगा। तो लंग्स को हेल्दी करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम अनुलोम विलोम प्राणायाम कर सकते हैं। अनुलोम विलोम प्राणायाम करने से जब आपके लंग्स हेल्दी रहेंगे तो आपका स्किन हेल्दी रहेगा। तो अनुलोम विलोम प्राणायाम कीजिए, नाभि में तेल लगाइए और बहुत सारे क्रीम आते हैं मार्केट में जिसको हम प्रयोग करते हैं। क्रीम से के बजाय जो भी ऑयल है, हर एक तरह जो भी ऑयल सूट करता है, अलग अलग व्यक्ति को अलग अलग ऑयल सूट करता है, ऑयल के प्रयोग पे ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि ना ऑयल से ना प्रॉपर नरिशमेंट आपको मिलता है। वैसे सभी विज्ञापन करने वाली कंपनियां यही बोलती हैं कि इसमें हम ऐसे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं कि इसके अंदर आपको न्यूट्रिशन बहुत मिलेगा, लेकिन एक बात आप जानिए, जो प्राकृतिक रूप से है, वैसे तेल भी पूरी तरह से प्राकृतिक नहीं है, हमने तेल निकाला है बीजों से, लेकिन फिर भी रिलेटिवली क्रीम के रिस्पेक्ट में वो ज़्यादा प्राकृतिक है। तो तेल के लगाने पर ज़्यादा फोकस करें बनस्पत के कि आप कोई क्रीम लगाने पर जाएं।
तो अगर आप इन सभी बातों का ध्यान रखते हैं तो आप ड्राई स्किन को मैनेज कर सकते हैं।
बिल्कुल सर। सर इसके साथ ही यही मैं आपसे पूछने वाली थी जो आपने बताया कि मार्केट में जो चीज़ें उपलब्ध हैं, क्योंकि मार्केट में काफ़ी सारे ब्रांड्स के क्रीम्स के एड्स आते हैं कि ये बॉडी बटर है, बॉडी योगर्ट है और बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं मार्केट में। तो आपने जैसे कि बताया कि हम उनको ना देख करके हमें प्रकृति की ओर ज़्यादा जाना है, जो हमें नेचुरल चीज़ें ज़्यादा मिलती हैं। तो उसी पर मैं आपसे जानना चाहूँगी, जैसे कि आपने तिल के तेल का जिक्र किया और कई लोगों को ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल करना ज़्यादा अच्छा लगता है, उनको लगता है कि उनकी स्किन ज़्यादा नरिश रहेगी इससे।
यस।
तो मैं समझना चाहूँगी कि हमें कौन सा ऑयल इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए, कौन सा प्रेफरेबली बेस्ट रहेगा?
देखिए, मैं तो गाँव से आता हूँ और गाँव में हमने मस्टर्ड ऑयल का प्रयोग ज़्यादा किया है। समर में कोकोनट ऑयल और मस्टर्ड ऑयल, तो ये तो काफ़ी अच्छे कॉम्बिनेशन हो जाते हैं। अगर किन्हीं कोई तिल का तेल या ऑलिव ऑयल लगाना चाहें तो वो लगा सकते हैं। तेल में कौन सा तेल में जाए ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर क्रीम से तेल पे आ गए हैं तो यही काबिल तारीफ़ है। वो आपके स्किन को नरिशमेंट देगा, स्किन को पोषण मिलेगा। देखिए स्किन जो है इसको पोषण ऊपर से भी आ सकता है और भीतर से भी आ सकता है। भीतर से पोषण के लिए आपको अच्छा खाना पीना चाहिए, है ना।
जी।
आप ताज़ा आप सब्जियां अधिक सेवन करें, जो जो भी WINTER के स्पेशल फूड्स हैं जैसे तिल के लड्डू हैं, तीसी है, अलसी है, उसका सेवन करें तो अच्छे नरिशमेंट से भीतर से नरिशमेंट मिलेगा स्किन को। और अगर हम बाहर से तेल लगा रहे हैं तो बाहर से नरिशमेंट मिलेगा। नरिशमेंट प्रॉपर हो जाए तो ड्राई स्किन नहीं होगी।
सर अब यहाँ पर ना ऑयल की जब हम बात कर रहे हैं तो ऑयल भी कई तरह का आ रहा है, cold press oil, virgin oil, extra virgin oil, तो इनमें हमें बड़ी कंफ्यूजन हो जाती है व्यूअर्स को भी कि हमें कौन से ऑयल की तरफ हमें ज़्यादा जाना चाहिए।
जो एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल है वो खाने के लिए उपयोग रिलेटिवली माना जाता है। कोल्ड कंप्रेस ऑयल का उपयोग किया जा सकता है।
ओके, तो सर अब ये तो आपने बता दिया कि हमें किस तरह से अपनी स्किन को नरिश रखना है, हमें इंटरनली भी काम करना है स्किन को नरिश रखने के लिए और हमें ऊपर से भी काम करना है।
जी।
तो जिसके लिए हम सर्दियों के जो फूड्स होते हैं, जो आ, मम्मी बनाती हैं, हमारे तिल के लड्डू बनाते हैं और गोंद के लड्डू बनाते हैं, ये सारे जो लड्डू होते हैं ये काफ़ी सारे नरिशमेंट्स हमें देते हैं।
हाँ।
इसके साथ ही ऑयल की जो बात करी आपने, हम तिल का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं और ऑलिव ऑयल, मस्टर्ड ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल, जो भी हमें सूटेबल लगता है।
जी।
तो उसके साथ ही अब मैं समझना चाहूंगी सर कि क्या हम कोई एक्यूप्रेशर पॉइंट है ऐसा जिस पर काम करके हम थोड़ा ग्लो पा सके, क्योंकि ग्लो तो हर किसी को चाहिए।
आपने तिल का लड्डू बोला तो मेरे मुंह में पानी आने लग गया क्योंकि तिल का लड्डू मुझे बहुत पसंद है।
<laughs>
खैर, तो एक्यूप्रेशर पॉइंट की आपने बात करी है। अब यहाँ पर हमें अपने स्किन को हेल्दी रखना है और स्किन के लिए लंग जिम्मेदार है, तो हमें बेसिकली लंग को अच्छा रखना है। तो हमारी जो लंग की नाड़ी है वो हमारे अंगूठे में आती है, तो जो हमारे यहाँ पर एल यू फाइव है, यहाँ पे एल यू सिक्स है और फिर ये अंगूठे में आ रही है, तो हम L U six acupressure point को हम मसाज कर सकते हैं और इससे हम लंग की नाड़ियों को एक्टिव रखेंगे और लंग की नाड़ी एक्टिव हो तो हमारी स्किन अच्छी होंगी। तो एल यू सिक्स को मसाज कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट एल यू सिक्स है। उसके अलावा यहाँ पे L U seven, L U eight, L U nine है, हम इसका भी मसाज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा फोकस एल यू सिक्स पर देना है। तो इन सभी पॉइंट्स का और टिप ऑफ द थंब इसका ही मसाज किया जा सकता है। यहाँ पे एल यू इलेवन आ जाएगा, लेकिन ज़्यादा फोकस हम एल यू सिक्स पर देंगे और दोनों हाथों में देंगे। दोनों हाथों में हमें L U six acupressure point पे काम करना है। L U six acupressure point को मसाज करके हम अपने स्किन को, अपने लंग्स को हेल्दी रख सकते हैं। स्किन के बहुत सारे डिजीज में, बहुत सारी कंडीशंस में ये एल यू सिक्स बहुत अच्छा काम करता है, लंग सिक्स। तो L U six acupressure point पर हम मसाज करें, अपने स्किन को, अपने लंग्स को हेल्दी रखें।
Thank you so much sir, इतनी सारी सर्दियों में होने वाली समस्याओं के आपने कारण बता दिए, इसके साथ ही इनका निवारण भी बता दिया कि हमें किस तरह से अपने आप का ध्यान रखना है और इन सब चीज़ों से हमें कैसे बचना है। तो सर अब वक्त हो चला है विदा लेने का, लेकिन उससे पहले आज के एपिसोड में विराम देने का वक्त है, तो उससे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी कि सर्दियों में हमें ऐसा क्या इस्तेमाल करना चाहिए या फिर हमें क्या अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए, कोई टिप आपसे जानना चाहूंगी सर्दियों के लिए।
देखिए, डाइट में तो हमने काफ़ी बात कर ली है कि आप हल्दी पानी ले सकते हैं, आप तिल के लड्डू खा सकते हैं, आप अलसी ले सकते हैं। मुझे व्यक्तिगत रूप से जो सबसे ज़्यादा ईजी लगता है, अच्छा लगता है, वो सूर्य प्रकाश। तो जब भी मौका मिले सनलाइट में जाएं और अगर बैठ सकते हैं तो बैठकर थोड़ा ध्यान करें। तो ये एक बहुत ईजी, बहुत अच्छा माध्यम है कि हम सूर्य प्रकाश में आने से हम ना प्रकृति में भी आते हैं। बहुत आज के ज़माने में बहुत सारे ऐसे लोग हो गए हैं कि जो काफ़ी ज़्यादा समय बंद कमरों में गुजार रहे हैं, हम प्रकृति से दूर हो रहे हैं। यह भी एक समस्या है। प्रकृति के नज़दीक हमें जाना चाहिए। तो सूर्य प्रकाश में जाइए, सूर्य प्रकाश में ध्यान में बैठिए, सूर्य को अपना मित्र बनाइए। ये एक मेरा फेवरेट मेथड है जिसको मैं काफ़ी यूज करता हूँ और मैं आपको भी रिकमेंड करूँगा कि आप सबसे ज़्यादा फोकस सूर्य प्रकाश की, की ऊर्जा को अपने जीवन में शामिल करने में करें।
Thank you so much sir. जैसे कि आपने बताया कि सनलाइट में बैठें और ध्यान करें तो, तो ये तो एक तो डबल पावर का हो जाएगा कि हमें एक तो सनलाइट भी मिल रही है, ऊपर से हमें ऊर्जा भी मिल रही है।
यस,
तो अगर हम ऐसे ध्यान की ऊर्जा मिल रही है, तो अगर हम इन दोनों चीज़ों को करते हैं तो हम सर्दियों में अच्छे से सर्वाइव भी कर पाएंगे और हेल्दी भी रह पाएंगे।
ध्यान की ऊर्जा। यस,
तो सर इसी के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, आपने अपना कीमती समय दिया, इतने सारे ज्ञानवर्धक हमें इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर की, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
वेलकम जी।
तो दर्शकों, आज के इस एपिसोड में हमने जाना सर्दियों में होने वाली कई समस्याओं के बारे में, उनके कारण भी जाने, उनके निवारण भी जाने। तो इसी के साथ आज के इस एपिसोड में तो लेती हूँ आपसे आज्ञा, लेकिन आप कहीं मत जाइएगा क्योंकि आपसे फिर होगी मुलाकात डॉक्टर से पूछो के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा और आप देखते रहिए pmc hindi चैनल। नमस्कार।